हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तो अभी तक हमने धनतेरस से लेकर गोवर्धन पूजा तक की विधि जानी है, जो कि पंडित जी ने बताई हुई है। आज हम तीन नवंबर को पड़ने वाले यम द्वितीया या भाई दूज की पूजा की विधि जानेंगे कि सिक्कों के आखिरी दिन का पूजन हमें कैसे करना है, क्योंकि हम लगातार चार दिन से सिक्कों का ही पूजन करते आ आ रहे हैं माता लक्ष्मी के स्वरूप के रूप में। तो आज भी हमको उन्हीं सिक्कों का पूजन करना है और साथ में हम यह भी देखेंगे इसी वीडियो में कि जित इतने दिनों से जिन सिक्कों का हम पूजन करते आ रहे हैं उन सिक्कों का हमें क्या करना है और साथ ही साथ जो हमने सामग्री माँ लक्ष्मी को भेंट की उनका विसर्जन कैसे करना है या उन सामग्री का हमें क्या पे कैसे करना है और पाटे को कैसे हटाना है, इसकी अब जो पूजा हम इतने दिन से कर रहे हैं उसका समापन कैसे करना है। तो चलिए अब देखते हैं पूजा की विधि। इसके लिए जो आपकी पूजा की थाली है सब वही रहेगी और जो पूजा का पाटा आपने लगाया है चार दिन से वही रहेगा। बस फिर से आपको सारा सामान एक बार हटा लेना है, जल का छींटा देना, गंगा जल हो तो उससे छींटा देना, फिर रौली मौली चंदन सब कुछ आपको चढ़ा देना है, हल्दी पुष्प सब कुछ चढ़ा देना। अगर आपके पास एक अमर बेल का टुकड़ा हो तो अमर बेल का टुकड़ा समर्पित कर दिए, एक कमल गट्टा हो तो कमल गट्टा, एक हल्दी की गांठ हो तो हल्दी। और यदि इनमें से आपको कोई चीज़ नहीं मिल पा रही तो जो आपने कल समर्पित किया है, क्योंकि हो सकता है डेली डेली हमें ना मिल पाए, तो जो हमने कल समर्पित किया वही हम ले लेंगे और फिर वही समर्पित कर देंगे। जैसे कल हमने दो दो समर्पित किया था तो उसमें एक एक ले लीजिए और वही फिर से समर्पित कर दीजिए। जो चढ़ा हुआ है वही उसे वापस भी समर्पित कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें फिर से स्पर्श करा के वहीं पे चढ़ा देना है और भोग लगा देना है मीठे का। उसके बाद क्या करना है, जो घी के दीपक हैं, घी के पांच दीपक हमें फिर फिर से प्रज्वलित करने हैं और वो भी लंबी बाती के दीपक रहेंगे। आपके 10 मिनट 15 मिनट जितना देर भी जले आप चलने दीजिए, कोई अखंड का कोई इसमें नियम नहीं है। तो घी के पांच दीपक आप प्रज्वलित कर दीजिए अच्छे से। उसके बाद आप पूजन वगैरह कर लीजिए, माता लक्ष्मी के उन्हीं घी के दियों से आरती कर दीजिए और उसके बाद झोली प्रसार कर उनसे विनती कर लीजिए और झोली अपने तरफ गिरा लीजिए। उसके बाद झोली फैला के आपको क्या करना है कि जो आपने दो सिक्कों का पूजन किया है उन दोनों सिक्कों को आपको अपनी झोली में रख लेना है उठा के। फिर आपको एक अमर बेल का टुकड़ा, एक हल्दी की गांठ, एक कमल गट्टा सब उठा के अपनी झोली में रख लेना है। यदि आपके पास कोई डिब्बी हो तो डिब्बी में रख लीजिए। सबसे अच्छा है कि आप लाल वस्त्र में बांध लीजिए उन सबको और अपनी झोली में थोड़ी देर के लिए रख लीजिए। और उसके बाद जब आपने आरती कर ली, इसको आपने झोली में रख लिया, तो फिर आप जो घी के पांच दीपक जलाएं उसको घर के हर कोने में रख दीजिए। सबसे पहले तो एक दीपक आप क्या करिए कि जो आपने सामान रखा है सारा उसको थोड़ी देर झोली में रखे रहने दीजिए और एक एक दीपक एक तुलसी माता के क्यारे के पास दीपक लगा दीजिए, एक रसोई घर में लगा दीजिए, एक जहाँ पे भगवान का मंदिर होता है वहाँ पे लगा दीजिए। इस तरह से एक पानी का जहाँ पे परिंडा रखा रहता है आप वहाँ पे लगा दीजिए, एक एक दीपक रखे रहिए, उस दीपक का भी आपको काम लगेगा। तो आपको क्या करना है, इस तरह से आपने दीपक प्रज्वलित कर दिया। अब आपने जो सामान लिया है उसको जाइए आप जहाँ पे अपने घर का पैसा वगैरह रखते हो, ज्वेलरी वगैरह रखते हो, जहाँ पे भी आपका साधन का इनकम का साधन हो, वहाँ पे आपको अपना वो जो आपने लाल वस्त्र में बांधा हुआ है, दो सिक्के, एक हल्दी की गांठ, एक कमल गट्टा, एक अमर बेल, तो वो सब आपको लेना है और उसी अलमारी या तिजोरी में आपको रख देना है। और वो दीपक से आपको वहीं पे आरती कर देनी है उन सामानों की। और वो दीपक वहीं पर चाहे आप अलमारी के ऊपर या साइड में थोड़ी देर के लिए रख दीजिए और थोड़ी देर खुले रहने दीजिए, आरती कर दीजिए, थोड़ी देर बैठ के वहाँ पे प्रार्थना कर लीजिए। और आपको क्या करना है, उसके बाद प्रार्थना करनी है और कुबेर भंडारी से कहना है, कुबेश्वर देव महादेव, मेरी प्रार्थना मैंने पाँच दिनों से सच्चे दिल से आपके इन सिक्कों का पूजन किया है, तो हमारी झोली खुशियों से भर दीजिए, हमारे घर में हमेशा धन संपदा का आगमन होता रहे। इस तरह से जो भी आपके मन में आए सच्चे दिल से आप प्रार्थना कर लीजिए और उनको हर चीज़ के लिए धन्यवाद दीजिए कि मैं आपके ही कृपा से मैं पाँच दिन का पूजा अच्छे से कर पाई हूँ या कर पाया हूँ, जो भी कर रहा हूँ। तो इस तरह से आप कहिए और एक दीपक थोड़ी देर के लिए वहीं पे रखा रहे। आपको अलमारी के अंदर या लॉकर के अंदर भूल से भी नहीं रखना है कि वहाँ के आग वगैरह पड़ी। श्रद्धा से सब कुछ आपको करना है और साथ में ध्यान भी रखना है, सावधानी भी होनी चाहिए हर चीज़ में। आप उसके साइड में रख दीजिए, ऊपर भी रख दीजिए, ऐसी जगह देख के कि कुछ आग वाग पकड़ने का डर ना रहे। तो इस तरह से आप देख के रख दीजिएगा। उसके बाद आपका ये पूजन समाप्त हुआ। अब हम लोग देख लेते हैं कि हमें विसर्जन कैसे करना है। तो पंडित जी ने बताया कि सबसे पहले आप चौकी और पाटे को वहाँ से हटा दे, थोड़ा सा हिला दे, थोड़ा सा किनारे कर दे, जैसे वहाँ की पूजा समाप्त मानी जाए, वहाँ से हटा दीजिए। फिर थोड़ा सा हाथ में जल लेकर वहाँ पे पोछा लगा दीजिए और जो सामग्री आपने सब कुछ चढ़ाई है, एक कमल गट्टा, एक अमर बेल, एक हल्दी गांठ तो आपने पाया, बाकी सबको आप निर्माल्य में रख दीजिए और यह बहते हुए जल में आप विसर्जन कर सकते हैं। और बाद में थोड़ा सा पीला चावल, मतलब जब आप चावल में थोड़ा सा हल्दी डाल लेंगे तो उसको मिक्स करेंगे तो पीले चावल बन जाएंगे। अब आपको क्या करना है, अपने द्वार पे जहाँ से आप प्रवेश करते हैं वहाँ पे थोड़ा सा पीला चावल डालकर अंदर की ओर प्रवेश करिए। इस तरह से आपकी पूजा संपन्न हो जाएगी और आपके विसर्जन की विधि भी संपन्न हो जाएगी। तो पीला चावल डालकर आपको अंदर की ओर प्रवेश करना है। और फिर जितनी भी आपने सामग्री चढ़ाई है, दीपक वगैरह सब वैसे भी निर्माल्य में ही जाता है। तो जब जहाँ पे निर्माल्य का सामग्री जाता है आप वहाँ पे जाके रख सकते हैं कि वो भी आपका निर्माल्य में चला जाए। तो इस तरह से हमारी ये यम द्वितीया की पूजा संपन्न होती है और जो हमने पाँच दिनों से हम लगातार पूजा कर रहे हैं वो भी हमारी संपन्न हो जाएगी आज से। तो इस तरह से आपको पूजा कर लेनी है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। भोले बाबा हम सबकी मनोकामना पूरी करें और हमारे जीवन को खुशियों से भर दे। Thank you.